excel में Real Office Work आखिर करते कैसे हैं? अब तक की वीडियोस में हमने ये तो सीख लिया कि टेबल कैसे बनाते हैं, फॉर्मूला फंक्शंस कैसे अप्लाई करते हैं, पर इन सब का यूज कैसे करना है रियल लाइफ में। आज मैं आपको बताऊंगा कि मैं खुद कैसे अपना Office work excel में मेंटेन करता हूं, वो भी रियल डॉक्यूमेंट्स के जरिए। हो सकता है आपका वर्क थोड़ा अलग हो, आपको अलग फॉर्मूला फंक्शंस की जरूरत पड़े, फिर भी आपको ये आइडिया जरूर मिल जाएगा कि आप अपने काम के अकॉर्डिंग कैसे उसे मेंटेन कर सकते हैं। तो आइए और टाइम वेस्ट किए बिना चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। मेरी जॉब में ऐसे बहुत से काम हैं जो मुझे excel में मेंटेन करने पड़ते हैं। मुझे उनका रिकॉर्ड बनाना पड़ता है, उन्हें ट्रैक करते रहना पड़ता है ताकि कोई गलती ना हो। उन्हीं में से एक काम मेरे जिम्मे आता है, वो है परचेज ऑर्डर्स का रिकॉर्ड रखना। परचेज ऑर्डर, कोई आपको ऑर्डर देता है कि मुझे कोई प्रोडक्ट चाहिए और कितना चाहिए, तो वो आपको पीओ यानी कि परचेज ऑर्डर देता है और आपको रिकॉर्ड रखना पड़ता है कि उस ऑर्डर के अकॉर्डिंग आप कितना माल, कितना प्रोडक्ट उसे दे चुके हैं और कितना अभी पेंडिंग है, कितना बैलेंस रह गया है। तो मैं यहाँ आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ ये एग्जाम्पल के साथ आपको सिखाने वाला हूँ कि आप इस सिचुएशन में कैसे कोई रिकॉर्ड तैयार कर सकते हैं। यहाँ मैंने सिक्योरिटी रीजंस के चलते कंपनी का नाम और बाकी डिटेल्स जो है मिटा दिए, लेकिन बाकी सब एज it is है, ये बिल्कुल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है। और यहाँ आपको हेडिंग दिखती है परचेज ऑर्डर। सभी कंपनीज लगभग एक जैसा ही परचेज ऑर्डर तैयार करती है, डिजाइन थोड़ा बहुत अलग हो सकता है लेकिन दिखने में कुछ कुछ ऐसा ही होगा, है ना। इस डॉक्यूमेंट में आपको जो जरूरी जानकारी दी जाएंगी वो होती है पहली परचेज ऑर्डर नंबर, यानी कि ये जो ऑर्डर उसने आपको दिया है सामने वाले ने, हमारे क्लाइंट ने, पार्टी ने, वो ये है, ताकि वो ट्रैक कर सके कि कौन से परचेज ऑर्डर नंबर के अकॉर्डिंग आप कोई प्रोडक्ट भेज रहे हैं। तो ये होता है हमारा परचेज ऑर्डर नंबर और ये होती है उसकी डेट कि ये किस डेट का परचेज ऑर्डर है, किस डेट का पीओ है, ठीक है। उसके बाद आपको मिलता है यहाँ पर अपना ऑर्डर। यहाँ मैं बैरिंग्स से रिलेटेड काम करता हूँ मैं, तो यहाँ पर प्रोडक्ट के नाम पर मुझे बैरिंग्स दिखाए गए हैं, उनके नाम यहाँ लिखे हुए हैं, नंबर लिखे हुए हैं कि ये बैरिंग्स चाहिए और ये लिखी हुई है क्वांटिटी कि कितने चाहिए। अब मुझे इसे ट्रैक करते रहना है आगे भविष्य में ताकि मुझे पता चल जाए कि कितना माल जा चुका है और कितना रह गया है। तो ऐसा करने के लिए आपको इसे excel में कॉपी करना पड़ेगा। आप इसे मैन्युअली या तो लिख लीजिए या excel में कॉपी कर लीजिए। हम चलते हैं अपनी excel फाइल में। यहाँ अब हमें अपना रिकॉर्ड बनाना है इस डॉक्यूमेंट के जरिए। मेरे पास ऑर्डर आ गया, अब मुझे ये excel में उतारना है, ठीक है। तो या तो आप इसे सिलेक्ट करके कॉपी कर लो या मैन्युअली लिख लो, जैसा आपको ठीक लगे, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो हम पहली जो लाइन है उसे ब्लैंक छोड़ देंगे।
सेकंड लाइन में हम यहाँ पर लिख लेंगे items, I T E M S, items. First में हो गया आइटम्स और सेकंड में हम यहाँ पर लिख देंगे हमारा पीओ का नंबर क्या है। हम पीओ नंबर के अकॉर्डिंग कॉलम बनाएंगे अलग अलग, ठीक है। ऐसा क्यों है ये मैं आपको भविष्य में आने वाली वीडियो में समझाऊंगा, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि हम यहाँ पर पीओ नंबर क्यों लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये मेरा पीओ नंबर है, मैं इसे यहाँ पर लिख दूंगा। आप इसे कॉपी कर ले या मैनुअली लिख दे, ठीक है। आप यहाँ लिखेंगे परचेज ऑर्डर नंबर हमने यहाँ लिख लिया। ये देखिए थोड़ा बड़ा है, हमारे सेल से बड़ा है, बाहर जा रहा है, तो हम क्या करें, इस सेल का साइज ऐसे इंक्रीज कर लेंगे, बढ़ा लेंगे इसे, ठीक है। तो हमने पीओ नंबर भी यहाँ लिख लिया है। अब हम जाएंगे अपने परचेज ऑर्डर वाली फाइल पे और यहाँ से ये सारी डिटेल्स अब हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और अपनी एक्सेल फाइल में यहाँ पेस्ट करा लेंगे। सबसे पहले तो आप आइटम्स को कॉपी कर लेंगे। यहाँ मेरे पास बेयरिंग्स के नंबर है, उनके अलग अलग पार्ट नंबर लिखे हुए हैं, तो मैं इन्हें कॉपी करूंगा। आपके पास कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है, keyboard, mouse, pencil, rubber cutter, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मेरे पास यहाँ पर बेयरिंग्स नंबर है तो मैं बेयरिंग्स नंबर ले रहा हूँ यहाँ पर आइटम्स के तौर पर। मैं इन्हें यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ आइटम्स में पेस्ट कर दूंगा कुछ इस तरह से, ठीक है। अब मैं यहाँ पर पेस्ट करूंगा क्वांटिटी कि किस बेयरिंग की कितनी क्वांटिटी है जो सामने वाले ने मांगी है, हमें उसे देनी है। तो आप यहाँ से अब क्वांटिटी कॉपी कर लेंगे और यहाँ अपनी एक्सेल फाइल में पेस्ट कर देंगे, ठीक है। ये हमारे पास आ गया हमारा सारा डाटा जो हमारी परचेज ऑर्डर में मौजूद था, ठीक है। सारी डिटेल हमने यहाँ से ले ली है सिवाय डेट के। तो आप डेट भी परचेज ऑर्डर पर अपनी फाइल में, एक्सेल फाइल में मेंशन कर देंगे। ये है 9 जुलाई 2022। तो आप क्या करेंगे, यहाँ जो हमने फर्स्ट लाइन को ब्लैंक छोड़ा था, आप यहाँ पर अपने पीओ की डेट लिख देंगे ताकि आप डेट के अकॉर्डिंग भी ट्रैक कर पाओ कि ये पीओ आया था, किस तारीख को आया था, किस तारीख का पीओ था। ये आपको भविष्य में जरूरत पड़ेगी। भविष्य में आने वाली क्लास में आप इसका यूज भी देखने वाले हैं, समझने वाले हैं कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ डेट ले लेते हैं 9 जुलाई 2022, मैंने डेट भी डाल दी, ठीक है। डेट डालने के बाद अब इसे थोड़ा फॉर्मेट कर लेते हैं ताकि ये ज्यादा अच्छे से समझ में आए, थोड़ा हाईलाइट हो, ठीक है। हम इसे फॉर्मेट कर लेंगे। हम अपनी सेकंड रो को, जो आइटम वाली रो है, इसे थोड़ा बड़ा कर देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। और इसे कर देंगे थोड़ा बोल्ड कर देंगे और इसका अलाइनमेंट हम यहाँ पर मिड में कर देंगे, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। और बैकग्राउंड में इसे येलो कलर दे देंगे। हम इन दोनों को ही ऐसे येलो कलर दे देते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से दे देते हैं, इस तरीके से। हम यहाँ अपने परचेज ऑर्डर नंबर को भी ऐसे ही फॉर्मेट कर देंगे, ठीक है। फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किया, इस पे क्लिक किया, सेम फॉर्मेटिंग आ गई, ठीक है। अब हम फॉर्मेट करेंगे अपनी डेट को, क्योंकि हमें दिखाना है कि ये हमारा पीओ है, इसे थोड़ा अलग से हाईलाइट करना है अपनी डेट्स को। तो आप इसे अलग से फॉर्मेटिंग देंगे, इसे आप मिड में करेंगे, इसे भी आप बोल्ड कर देंगे और बैकग्राउंड कलर में इस बार आप इसे रेड कलर दे देंगे ताकि ये थोड़ा अलग नजर आए, ठीक है। इन्हें हम थिक बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है। आप इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, बॉर्डर देंगे इसे, बॉर्डर कहाँ गया, यहाँ है, थिक बॉर्डर दे दिया। इसे भी आप दे देंगे थिक बॉर्डर कुछ इस तरीके से। अब ये ज़्यादा बेटर नजर आ रहा है। अब आप अपने आइटम्स को और क्वांटिटी को सिलेक्ट करेंगे और इसे ऐसे सेंटर में कर देंगे। अब ये ज्यादा बेटर नजर आ रहा है, ठीक है। और इसे भी आप दे देंगे ऑल बॉर्डर, ताकि और बेटर नजर आए, ताकि हमें पता चल सके कि किस सेल में कौन सा डाटा लिखा हुआ, कौन सी क्वांटिटी किस बैरिंग नंबर की है, किस प्रोडक्ट की है। इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, अब ठीक है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अपने पीओ को यहाँ पर मेंशन कर लिया, अपने पीओ की सारी डिटेल्स हम यहाँ ले आए हैं। अब बस बारी आती है कि हमें ये माल, ये प्रोडक्ट तैयार करके सामने वाली पार्टी को, अपने क्लाइंट को भेजना है। क्योंकि ये माल ज्यादा क्वांटिटी में है तो क्या होता है, एक बार में सारा माल नहीं भेजा जाता है, एक बार में फुल क्वांटिटी डिलीवर नहीं की जाती, टुकड़ों में करना पड़ता है। कभी 2000 पीस भेज दिए, कभी 4000 पीस भेज दिए, इस तरह से ऑर्डर कंप्लीट किया जाता है। लेकिन इस दौरान प्रॉब्लम ये हो जाती है, आप हर बार ऑर्डर भेजते हैं तो आपको पेंडिंग क्वांटिटी निकालनी पड़ती है, बैलेंस निकालना पड़ता है कि कितना माल भेज दिया और अब कितना रह गया, कितना और भेजना है, आपको पता रखना पड़ता है, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। हो सकता है सामने वाले के पास ज्यादा माल चला जाए या कम चला जाए, तो वो कैसे करना है, ठीक है। अब हमारे पास डिटेल आ गई है, अब बारी आती है उस प्रोडक्ट को सामने वाले को भेजने की। जैसे आप माल निकालते हैं, सामने वाले को भेजते हैं, तो बिल जनरेट होता है। बिल जनरेट होकर आपके पास आता है। हम ये परचेज ऑर्डर वाली फाइल को अब कर देते हैं बंद, इसका काम हो गया खत्म, ठीक है। अब बिल जनरेट हुआ, आपने सामने वाले को माल भेज दिया, लेकिन पूरा नहीं भेजा क्योंकि टाइम रहते हैं, आप इतना क्वांटिटी पूरे कंप्लीट नहीं कर पाए, आप टुकड़ों में भेजेंगे इसे, ठीक है। लेकिन आपके पास बिल आ गया और आपको पता चल गया कि बिल में कौन सी आइटम्स मेंशन है, क्या प्रोडक्ट हमने भेज दिया और कितना भेज दिया। यहाँ देखिए मेरे प्रोडक्ट के बारे में लिखा हुआ है, बैरिंग्स के बारे में लिखा हुआ है कि कौन सा बैरिंग भेजा, और यहाँ लिखी हुई है क्वांटिटी कि कितनी पीसेस भेजे गए उस बैरिंग के। तो यहाँ से हम ये डिटेल्स ले लेंगे और अपनी फाइल में इसे माइनस कर देंगे बैलेंस निकालने के लिए कि बाकी बैलेंस कितना रह गया, ठीक है। ये देखिए, ये बिल्कुल ओरिजिनल बिल है। यहाँ भी मैंने सिक्योरिटी रीजन से कंपनी की डिटेल्स मिटा दी है, लेकिन बाकी सब वैसा ही है जैसा आपको किसी ओरिजिनल बिल में देखने को मिलेगा। इस पर डेट है, इनवॉइस नंबर है और हमारी सारी डिटेल्स मौजूद है जो भी प्रोडक्ट हमने सामने वाले को भेजा है, ठीक है। अब यहाँ पर बैरिंग मेंशन किया गया है तिरसठ एक टू आर एस, इसको ये तिरसठ जीरो एक है पर हम तिरसठ एक बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बैरिंग देख लिया कि हाँ ये बैरिंग का नंबर है और ये क्वांटिटी है। तो आप क्या करेंगे, अब आप जाएंगे अपनी एक्सेल की उसी फाइल में और देखेंगे कि ये बैरिंग नंबर कहाँ है। ये देखिए, ये बैरिंग नंबर ये रहा six three zero one two R S, ठीक है। और यहाँ अब आप क्वांटिटी मेंशन कर देंगे कि ये जो प्रोडक्ट है, ये जो बैरिंग है, कितना गया, कितना डिस्पैच किया आपने, ठीक है। वो आप यहाँ इस कॉलम में अब मेंशन करेंगे, ठीक है। मैं इस कॉलम को नाम दे देता हूँ dispatch, D I S P A T C H dispatch, और यहाँ डाल दूंगा डेट उस बिल की कि कब गया, ताकि मुझे पता रहे, सामने वाले को बताना पड़े तो मुझे पता हो कि मैंने कब भेजा, ठीक है। बिल की डेट देख लेते हैं, इस बिल पर डेट क्या है, 13 जुलाई 2022 को भेजा, ठीक है। तो आप यहाँ डाल देंगे डेट 13 जुलाई 2022, ठीक है। इसे भी आप सेम फॉर्मेटिंग दे देंगे कुछ इस तरीके से। सेम फॉर्मेटिंग दे दिया आपने। डिस्पैच वाले इस कॉलम को भी दे देते हैं हम, इससे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं कॉलम को, इतना ठीक है। इसे भी हम बोल्ड कर देते हैं, सेंटर में कर देंगे इसको हम कुछ इस तरीके से, और इसे बैकग्राउंड में हम कुछ दूसरा कलर दे देंगे, इसे हम ग्रीन कलर दे देते हैं ताकि डिफरेंस रहे कि हाँ ये तो ऑर्डर था और ये डिस्पैच है, ठीक है। और अब हम यहाँ पर अपना बिल मेंशन करेंगे उनके आइटम्स के according. Six three zero one two R S bearing गया, कितना गया, 10,000। आपने यहाँ से देख लिया 10,000, तो आप क्या करेंगे, यहाँ बैरिंग नंबर ढूंढेंगे, यहाँ है और यहाँ टाइप कर देंगे 10,000 इस तरीके से, ठीक है। ऐसे ही आप बारी बारी हर बैरिंग की डिटेल यहाँ देख लेंगे और अपनी फाइल में मेंशन कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर six two zero three two R S bearing है, कितना गया, 9000 पीस गया। तो आप अपनी लिस्ट में जाएंगे और यहाँ ढूंढेंगे six two zero three two R S bearing यहाँ लिखा हुआ है, डिस्पैच वाले कॉलम में लिखेंगे कितना गया था, 9000 गया था ना, ये देखिए 9000 गया बासठ तीन टू आर एस, और ये हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया 9000, ठीक है। ऐसे आप बारी बारी हर आइटम यहाँ पर मेंशन कर लेंगे। ये देखिए मैंने इनको मेंशन कर लिया, बारी बारी हर आइटम यहाँ पर लिख दिया है कि 13 तारीख को कौन कौन सी आइटम्स हमने उन्हें भेज दी है और क्या उनकी क्वांटिटी है, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, इस पर सेम फॉर्मेटिंग अप्लाई करेंगे। फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक किया और यहाँ मैंने सेम फॉर्मेटिंग अप्लाई की, ये मैंने मेंशन कर दिया अपना पहला बिल। अब दूसरा बिल देखते हैं कब कटा था। दूसरा बिल गया हमारा 19 जुलाई को। 19 जुलाई को दोबारा बिल कटा है, दोबारा माल गया है और इस बार उनकी डिटेल कुछ ऐसे ही है, ठीक है। आप यहाँ भी सेम तरीका अपनाएंगे, बस बैरिंग नंबर देख लेंगे कौन सा है। 6003 टू आर एस बैरिंग है, 690 पीस गया है। तो अगेन आप वैसे ही अपनाएंगे, इस बार आप अलग कॉलम बना लेंगे, क्यों? क्योंकि अलग बिल है, अलग डेट में 19 जुलाई को गया है। तो आप क्या करेंगे, इस बार आप यहाँ पर 19 जुलाई के लिए एक अलग कॉलम बना लेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये कॉलम बना लिया आपने, आप इसको भी सेम फॉर्मेटिंग दे देंगे। फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किया, अब आप इसे ऐसे सिलेक्ट करेंगे, इसे मर्ज एंड सेंटर कर देंगे ताकि इन दोनों कॉलम्स पर आ जाए, ठीक है। ये आ गया इन दोनों पर, और इस कॉलम की भी हम अब विड्थ जो है थोड़ी बढ़ा लेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब हम सेम वैसे ही नकल करके यहाँ पर अपनी सारी डिटेल लिख लेंगे। छह हजार तीन टू आर एस छह सौ नब्बे पीस गया, यहाँ देखेंगे छह हजार तीन टू आर एस कहाँ है, ये रहा छह हजार तीन टू आर एस। तो मैं क्या करूंगा, ये 19 तारीख वाले कॉलम में मेंशन कर दूंगा कि कितना गया, 690 पीस गया।
ठीक है, तो आप 19 तारीख वाले बिल की डिटेल यहाँ पर लिख रहे हैं, तो आप 19 तारीख वाले कॉलम में ये सारे बिलों की डिटेल, अपने प्रोडक्ट की डिटेल यहाँ पर लिख देंगे कि कितनी क्वांटिटी गई है किस बैरिंग की। ठीक है, तो मैं ये जल्दी से लिख लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी 19 तारीख के बिल की भी सारी डिटेल यहाँ पर लिख ली है कि 19 तारीख को कौन सा बैरिंग कितनी क्वांटिटी में गया है। ठीक है, इसको सेम फॉर्मेटिंग दे देंगे अगेन, आप यहाँ से फॉर्मेटिंग कॉपी कर लेंगे, फॉर्मेट पेंटर से सिलेक्ट करेंगे, सेम फॉर्मेटिंग आ गई। ठीक है, तो ये दो बिल कटे थे हमारे, जिसके जरिए हमने सामने वाले पार्टी को उनका माल भेज दिया। लेकिन अब बारी आती है पेंडिंग निकालने की, कि बैलेंस निकालो कि क्या चला गया और क्या रह गया, और रह गया तो कितना रह गया। अब ये काम हम करेंगे अपने फॉर्मूला के जरिए। इसके लिए आप एक और कॉलम यहाँ पर बनाएंगे, इस बार आप बनाएंगे यहाँ पर कॉलम पेंडिंग का, या लिख सकते हैं बैलेंस। ठीक है, मैं पेंडिंग लिखता हूं, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर P E N D I N G pending लिख दिया। ठीक है, इसे आप सेम फॉर्मेटिंग दे देंगे, ऐसे ही फॉर्मेट पेंटर से क्लिक किया, ऐसे आ गया। ठीक है, इस कॉलम की भी आप जो है विड्थ बढ़ा देंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, अब पेंडिंग निकालना है आपको। पेंडिंग अब आप कैसे निकालोगे, देखिए ये तो था मेरा ऑर्डर, टोटल ऑर्डर आया था कि भाई मुझे इतने पीस चाहिए, सामने वाले ने बोला था कि इस प्रोडक्ट के कितने पीस चाहिए, ये टोटल है। ठीक है, और उसमें से हमने भेज दिया इतना, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों का जो टोटल होगा उसे हम माइनस कर देंगे परचेज ऑर्डर के टोटल से। टोटल उसने जितनी क्वांटिटी मांगी थी उसमें से घटा देंगे वो जो हमने भेज दिया। अब ये फॉर्मूला से करना है तो फॉर्मूला से आप कैसे करोगे, ठीक है, फॉर्मूला लगेगा कुछ इस तरीके से। आप जाएंगे अपने पेंडिंग वाले कॉलम में, फर्स्ट लाइन में जहां आपका पहला प्रोडक्ट शुरू हो जाता है। ठीक है, आप यहाँ टाइप करेंगे इक्वल। इक्वल टाइप करने के बाद अब आप यहाँ पर अपनी टोटल क्वांटिटी सिलेक्ट करेंगे जो सामने वाले ने डिमांड की थी कि मुझे इतने पीसेस चाहिए, जो कि यहाँ इस पीओ के कॉलम में लिखे हुए हैं। ठीक है, आप इसे कर लेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद अब आप लगाएंगे सिंबल माइनस का, क्योंकि इसमें से घटाना है जितना भेज दिया हमने, है ना, तभी तो बैलेंस निकलेगा कि कितना रह गया। तो आप यहाँ लगाएंगे सिंबल माइनस। अब आपको इन दोनों कॉलम्स में मौजूद क्वांटिटी जोड़नी है और इसमें से घटा देनी है। तो जोड़ने के लिए सबसे पहले हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, सम का, एस यू एम ब्रैकेट करेंगे स्टार्ट। किन दो कॉलम्स को हमें प्लस करना है जहां डिटेल लिखी हुई है, तो बिल मेरे इन दोनों कॉलम्स में लिखे हुए हैं ना, तो आप इसे सिलेक्ट करेंगे इन दोनों कॉलम्स को कुछ इस तरीके से। मैंने दोनों कॉलम्स को ऐसे सिलेक्ट किया और अब आप कर देंगे ब्रैकेट को क्लोज। ठीक है, ये मेरा फॉर्मूला हो गया तैयार कि भाई इन दोनों कॉलम्स में जो भी क्वांटिटी लिखी हुई है वो जुड़ के माइनस हो जाए इस टोटल में से जो उसने मांगी थी। और अब आप कर देंगे हिट एंटर। एंटर हिट किया और यहाँ पर मेरा फंक्शन काम कर रहा है और इसने बता दिया कि ये जो बेरिंग नंबर है 6000 टू आर एस पेंडिंग है, बचा है, कितना बच गया 600। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही बिल में नहीं गया है, ये माल, ये प्रोडक्ट अभी तक भेजा ही नहीं गया है। तो मुझे पता चल गया कि हाँ ये अभी भी बैलेंस है, पेंडिंग है, ये अभी भी हमें देना है।
अब आप सबका निकालने के लिए क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से कॉर्नर पे जाके, जब प्लस का सिंबल आ जाए और नीचे ड्रैग करेंगे और ये फॉर्मूला सब पर अप्लाई हो जाएगा और ये सबका पेंडिंग निकाल देगा। आपको बता देगा कि कौन सी आइटम है जो आपने कंप्लीट कर दी है, आपने भेज दी है और उसका कोई भी पेंडिंग नहीं बचा है, और कौन सी ऐसी आइटम है जो आपने नहीं भेजी है या अभी भी उसमें पेंडिंग बचा हुआ है, यानी कि अभी भी कुछ ऐसी क्वांटिटी है जो आपको अभी भी देनी है। इसको भी आप फॉर्मेट कर लेंगे। हमने एक बार फॉर्मेटिंग लगा ली तो हम इसे कॉपी कर लेंगे फॉर्मेट पेंटर से, क्लिक सिलेक्ट करेंगे और ये इस पर भी अप्लाई हो जाएगी। ये देखिए, ये हमारी अब प्रॉपर टेबल तैयार हो चुकी है और इसने बता दिया है कि कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा बेयरिंग अभी भी आपको देना है, उसकी क्वांटिटी बता दी है। यहाँ देखिए माइनस में आ रहा है, माइनस एक सौ नब्बे पीसीस। ऐसा क्यों हुआ? ये देखिए, क्योंकि उसने टोटल पीसीस मांगे थे 500 और हमने भेज कितने दिए, 690। तो 500 मांगे थे, 690 दे दिया हमने बदले में, यानी कि 190 पीस हमने ज्यादा दे दिए उसको, इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर आ रहा है माइनस एक सौ नब्बे। तो ये आपको बता देगा, ये काफी अच्छी चीज है कि आपको अब पता चल चुका है कि आपने कोई आइटम ज्यादा दे दी है। अब आप इस पर डिस्कस कर सकते हैं अपने नेक्स्ट पीओ पर कि 190 पीसीस माइनस करके दे, यानी कि अगली बार 190 कम दे या पूरे दे, ठीक है। आपको पता रहेगा तभी आप डिस्कस कर पाएंगे, है ना। और यहाँ देखिए नेक्स्ट आइटम है जीरो, क्यों? क्योंकि ढाई हजार पीस मांगी थी और तेरह तारीख को देखिए हमने तेरह तारीख को ढाई हजार पीस दे भी दिए। इसी तरह नेक्स्ट आइटम है यहाँ पर बासठ सौ टू आर एस, ये भी इसने ढाई हजार पीस मांगे थे और ये हमने उन्नीस तारीख वाले बिल को पूरे कर दिए, इसलिए ढाई हजार में से ढाई हजार गया, रह कितना गया, जीरो। तो मुझे पता चल गया कि ये आइटम्स है जो हमने पूरी तरह से उनको दे दी। इसी तरह यहाँ पर भी एक आइटम है जो हमने जरूरत से ज्यादा दे दिए, दो सौ पच्चीस पीस एक्स्ट्रा दे दिए। और ऐसे ही हमें पता चल जाएगा कि कौन सी आइटम है जो हम कंप्लीट कर चुके हैं और कौन सी आइटम है जो अभी हमने भेजी ही नहीं है, या कौन सी ऐसी आइटम है जो हमने भेजी तो है लेकिन पूरी क्वांटिटी के साथ नहीं भेजी है, कम भेजा है, और हमें पता चल गया कि कितना पीस और भेजना है। तो ये काम होता है हमारी इस सीट का। हम पेंडिंग कुछ इसी तरह से निकालते हैं अपने सभी परचेज ऑर्डर्स का, ताकि आपको पता रहे कि अभी आपको कौन सा माल, कौन सा प्रोडक्ट अभी भी भेजना है या कौन सा प्रोडक्ट ऐसा है जो आप फुल क्वांटिटी में भेज चुके हैं और आपको अब उसका एक भी पीस नहीं देना है। अब देखिए ये सब कुछ कितना इजी था, सब कुछ सीधे सीधे हो गया है ना। अब यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आ रही, सीधा सा फॉर्मूला लगाया और हमारा पेंडिंग आ गया। दिक्कत तब आएगी जब आपको एक और परचेज ऑर्डर मिलता है सेम कंपनी से, आपका पुराना परचेज ऑर्डर अभी कंप्लीट नहीं हुआ। आपने देखिए हमारे पास अभी भी बहुत सी आइटम्स हैं यहाँ पर जो हमें अभी देनी है, पेंडिंग है, है ना। और ये पेंडिंग आइटम्स कंप्लीट करने से पहले एक और परचेज ऑर्डर आ जाए तो आप उसे कैसे मेंटेन करेंगे?
उसे आप यहाँ कैसे एंटर करेंगे, और फिर क्योंकि दो परचेज ऑर्डर हो जाएंगे तो उसका टोटल कैसे निकालेंगे, उसके लिए आपको बीच में कॉलम बनाना पड़ेगा, नई डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, यहाँ पे अलग से टोटल निकालना पड़ेगा और हमारे सारे फंक्शन भी चेंज हो जाएंगे। अब वो सब कैसे करना है मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा, क्योंकि इस एक क्लास में मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा तो हो सकता है आप लोग पजल हो जाए। तो फिलहाल के लिए आप इस चीज की प्रैक्टिस जरूर करें। आप अपने लेवल पर कुछ भी इमेजिन कीजिए कि आपके पास कोई परचेज ऑर्डर आया और फिर आपने बिल के अकॉर्डिंग उसे भेज दिया और ये लिस्ट तैयार करने की कोशिश कीजिए। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आपने सीखा कि कैसे आप रियल लाइफ में real office work maintain कर सकते हैं अपनी एक्सेल फाइल में। अगर आपको आज की हमारी क्लास यानी कि वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए, और अगर आप पढ़ने लिखने के सफर पर हमारे साथ ऐसे ही बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने सवाल और सजेशंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। जल्द मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक जो सीखा उसकी प्रैक्टिस कीजिए। Bye bye.